स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IOCL में जो 1500 से ज़्यादा 1535 पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप आई है उसके ऑनलाइन फॉर्म के बारे में। कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं एंड बहुत ही सिंपल तरीके से आप आसानी से कर पाएंगे, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आप आसानी से कर पाएँ। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। यूपीपीसीएल में टेक्नीशियन की जो आठ सौ इक्यानवे पोस्ट आई उसका ऑनलाइन फॉर्म भरने का वीडियो आ चुका है, आप लोग जरूर चेकआउट करके मोबाइल फ़ोन से अप्लाई कर लीजिएगा। ईस्टर्न रेलवे में इकतीस सौ पंद्रह पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप आई है, अगर आप करना चाहते हैं जरूर अप्लाई कीजिएगा। तीस तारीख से फॉर्म भरा जाएगा तो हम आपके लिए वीडियो ज़रूर बना देंगे। इसी तरह से आपने अगर यहाँ पे एच ओ सी है, इसमें भी अप्रेंटिसशिप आई है, आर आर कैट का मेरिट लिस्ट आ चुका है। तो इन सब में अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया था तो सारी अपडेट आपको यहाँ पे मिलती रहती है जॉब की, अप्रेंटिसशिप की, पढ़ाई की। तो चैनल से आप अगर जुड़ जाएंगे तो आपको सारी अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। यहाँ पे अगर नोटिफिकेशन की बात कर लें तो ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं एंड अलग अलग रिफाइनरी में यहाँ पे वैकेंसी है। एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, नोटिफिकेशन हम इसलिए सिर्फ देख रहे हैं कि यहाँ पे आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। मैक्सिमम एक पोस्ट के लिए एक जगह से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप मल्टीपल फॉर्म भरते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट होने के चांसेस हैं। फॉर्म बिल्कुल फ्री है, आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, फॉर्म बिल्कुल फ्री है, इसमें कोई भी आपके जो है चार्जेज नहीं लगने वाले हैं, ठीक, कोई फीस नहीं है एप्लीकेशन फॉर्म भरने की। ITI के केस में एनसीवीटी, एससीवीटी दोनों एलिजिबल हैं। डिप्लोमा ग्रेजुएशन के कैंडिडेट्स भी इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। नीचे बहुत सारी और जानकारी दी गई जिसको देख के ही हमने आपके लिए बताया था। अट्ठारह से चौबीस साल तक की एज रखी गई, जो कि आपका तीस सितंबर दो हज़ार बाईस को अगर अट्ठारह से चौबीस हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज़ पर your category आपको three years and five years and ten years का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर आप इसमें ओबीसी कैटेगरी से हैं या एससी एसटी कैटेगरी से हैं तो आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट होगा उसका आपको serial number and date, issuing authority, ये सब आपको जो है फॉर्म भरते टाइम फिल करना पड़ेगा, ठीक है। एंड लास्ट डेट क्या रखी गई, लास्ट डेट रखी गई है पच्चीस अक्टूबर, उससे पहले पहले आपको फॉर्म फिल कर लेना है। अब आइए देखते हैं कंप्लीट प्रोसेस। यहाँ आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट डेट दी गई, सॉरी तेईस तारीख है एंड पच्चीस अक्टूबर है फिजिकली जो हैंडीकैप्ड कैंडिडेट है उनके लिए। इसके साथ साथ यहाँ पे एडमिट कार्ड आपके जो है नवंबर में आ जाएंगे पहले हफ्ते में, और आपका एक रिटन एग्जाम जो है वो भी छः नवंबर को हो सकता है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें पहले से दे दी गई हैं एंड आपका डीवी भी जो है दिसंबर में हो जाएगा, दिसंबर में आपकी ज्वाइनिंग भी इसमें हो जाएगी। चलिए यहाँ पे हम इंडियन रेल जो इंडियन सॉरी इंडियन ऑयल है IOCL है, उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं जहाँ से आपको फॉर्म अप्लाई करना है। एंड ध्यान दीजिए रिफाइनरी डिवीज़न के लिए है। इसके साथ साथ यहाँ पे आप देखेंगे अप्लाई करने के लिए जब नीचे आप आएंगे कुछ इस तरह का आपको एक इंटरफेस मिलेगा। मोबाइल से हम अप्लाई कर रहे हैं इसलिए आपको अपने मोबाइल से करने में भी आसानी होगी। पूरा देखेंगे तो जो भी आपका ट्रेड हो उसको आपको सबसे पहले क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना है किसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। सपोज करिए आप ट्रेड अप्रेंटिस फिटर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, या ट्रेड अप्रेंटिस आपका जो है केमिकल प्लांट है, attendant operator, trade apprentice boiler है, या टेक्नीशियन अप्रेंटिस है, जो भी आपका है उसको आपको क्या कर लेना है, सेलेक्ट कर लेना है। सपोज करिए मैं यहाँ पे ट्रेड अप्रेंटिस फिटर सेलेक्ट किया, आगे आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड करेंगे नीचे आप देखेंगे अब जो अलग अलग रिफाइनरी हैं कहाँ कहाँ पे कितनी वैकेंसी है वो आपको शो होगा यहाँ पे। तो उसमें से आपको एक रिफाइनरी जो भी आप जिसमें अप्लाई करना चाहें उसे आप क्या करेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे। सपोज करें मैं यहाँ पे मथुरा रिफाइनरी के लिए अप्लाई करता हूँ, मैं यहाँ जैसे मथुरा सेलेक्ट करूँगा नीचे सेलेक्टेड रिफाइनरी में मथुरा आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे मथुरा रिफाइनरी आ गया। अब हमें क्या करना है, प्रोसीड कर देना है। जैसे आप प्रोसीड करेंगे अगला पेज जो एप्लीकेशन का है वो यहाँ पे ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। कुछ इस तरह से यहाँ पेज आ जाएगा एंड इसमें आपको सबसे पहले ऊपर जो है कुछ फॉर्मेट्स दिए गए हैं कि ये फॉर्मेट अगर आपके पास नहीं तो इन फॉर्मेट में आपका यह जो है सर्टिफिकेट्स हैं ये बने होने चाहिए, तो उसे आपको देख लेना है। जो एस सी एस टी उनका एक टी ए का क्लेम फॉर्म भी है, इसे भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, ई डब्ल्यू एस का फॉर्मेट है, सारे फॉर्मेट्स यहाँ पे दिए गए हैं, तो ये सब आप डाउनलोड कर सकते हैं। एंड यहाँ पे एक अप्लाई नाउ का आपका ग्रीन कलर का बटन मिल जाएगा, इसी पे आपको क्या करना है, जस्ट क्लिक कर देना है अप्लाई करने के लिए फॉर्म। वेबसाइट बहुत स्लो है, इस बार हमने हल्दिया रिफाइनरी सेलेक्ट करके किया अप्लाई करने के लिए। आप लोग भी थोड़ा सा रात में या आपका इंटरनेट अच्छा रहे उस टाइम पे ट्राई कीजिएगा। कई बार यहाँ पे जो है पेज जो है वो क्लोज हो जा रहा है ऑटोमेटिक। अब यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं। जैसे आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। क्लिक करने के बाद पहले आएगा इंस्ट्रक्शन, फिर personal detail, qualification, experience, fee detail and last में आएगा सबमिशन। देखिए फ़ीस यहाँ पे आपकी कुछ नहीं लगेगी, जिसको आपको ऐसे बाईपास करना रहेगा। एक्सपीरियंस में भी आपको नील ही करना, अगर एक साल से ज़्यादा का आपका एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्रेंटिसशिप अप्लाई नहीं कर सकते। एक अपनी फ़ोटो एंड आपका सिग्नेचर जो है रखना है, जो कि हाइट 125 पिक्सल, विड्थ 95 पिक्सल। देखिए ऐसे ही जब एडिटिंग आती है तब आपको ज़रूरत पड़ती है फ़ोटो एडिटर ऐप की। उसके बारे में हमने डिटेल वीडियो बना रखा है कैसे आपको अपनी फ़ोटो इन सब साइजेज में जो मेंशन रहता है करनी है। एंड साथ में जो है 10 के बी से छोटी फाइल नहीं होनी चाहिए, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। सेम आपका सिग्नेचर होना चाहिए जो कि 4 के बी से कम का नहीं होना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको रखनी, इसको रख लीजिए, देन आप नेक्स्ट पे यहाँ क्लिक कर सकते हैं। कुछ इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा इंस्ट्रक्शन के बाद। यहाँ पे आपने पहले से जो पोस्ट है वो सेलेक्ट कर रखी, post seat applied for trade apprentice fitter. ठीक है, इसके नीचे अब आपको अपना यहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट नेम देना है, then middle name and last name. फिर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, marital status, date of birth, father's name, mother's name. ठीक है, अपना रिलीजन, कैटेगरी, आपका डोमिसाइल किस स्टेट का है। ठीक है, देन आपकी अगर कास्ट ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है या जो भी आप कम्युनिटी यहाँ चूज करते हैं तो यहाँ पे उसका जो इशू हुआ है उसका डेट एंड इशूइंग अथॉरिटी का यहाँ पे आपको नाम लिखना होगा, ठीक है। इसके नीचे आप आएंगे, फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो वो सब आपको देना है, एक्स सर्विस मैन है तो देना है, लाइबिलिटी जो भी आपके डिक्लेयर करना है, ठीक। इसको फिल कर लेते हैं, फिर आपको यहाँ पे दिखाते हैं। उसके बाद आपका आ जाता है एड्रेस वाला पोर्शन एंड इसी पोर्शन में आपको अपना सिग्नेचर और फ़ोटो जो है अपलोड करना है, ठीक है। तो उसे भी यहाँ पे अपलोड कर लिया जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर्म कंप्लीट भरा जा चुका है। इसमें अगर आप कम्युनिटी अपना यहाँ ओबीसी चूज करते हैं तो आपको अपने सर्टिफिकेट का नंबर जो है वो देना रहेगा, ज़रूर उसको दे दीजिएगा। यहाँ पे दोनों जगहों पे आपको नो सेलेक्ट करना है, अनफिट आप कभी अगर हुए हैं तो यस करिएगा, बट ये सब आप नो ही रखिएगा, अदरवाइज आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। नीचे एड्रेस देने के बाद आपको अपने फ़ोटोज़ अपलोड करने हैं। इनमें थोड़ी वेबसाइट क्या बहुत स्लो चल रही है, इस वजह से प्रीव्यू नहीं आ रहा है, बट ये अपलोड हो चुकी है। एंड इसको हम क्या करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। सारा कंप्लीट करने के बाद आप क्या करेंगे, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ओके, फाइनली रिफ्रेश करने पे आ गया ये। अभी आप क्या करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे अगला ऑप्शन जो है वो क्वालिफिकेशन का आ जाएगा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, जो आपकी क्वालिफिकेशन नॉर्मली 10th वाली है वो तो आप फिलअप कर देंगे, जो ITI की क्वालिफिकेशन है उसको आपको जो है यहाँ पे ऐड करते करते ईयर या सेमेस्टर वाइज कैसा उसके अकॉर्डिंग आपको फिल करना होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपना जो 10th का है हाई स्कूल का उसको आप यहाँ पे पहले फिल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्लियरली लिखा ना, matric with 2 years ITI मांगा गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो whether it's regular course yes करना है, पास्ड यस। अब नीचे आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको पहले यस कर लीजिए, हर बार यस करने के बाद ये रिफ्रेश होगा। यहाँ आप स्कूल का अपने नाम लिख दीजिएगा, यहाँ पे बोर्ड लिख दीजिएगा, जो भी आपका बोर्ड हो, सीबीएसई हो, यूपी बोर्ड हो, स्टेट बोर्ड हो, वो मंथ एंड ईयर कब आपने पास किया, ठीक है, 30 सितंबर से पहले पास रहेंगे तभी कर सकते हैं। रिजल्ट कब आया उसका डेट आपको देना, जो आपकी मार्कशीट या सर्टिफिकेट के रहता है। एडमिशन कब हुआ था, ड्यूरेशन क्या थी कोर्स की, कितने साल कितने मंथ की थी, तो 1 ईयर का रहता है जनरली। ये चीज़ आपको यहाँ पे फिल करनी है। इसके बाद नीचे आपको ITI की डिटेल जो है इसको आप ईयर वाइज या सेमेस्टर वाइज जो है वो चूज करिएगा। ईयर वाइज जैसे चूज करते हैं तो सबसे पहले ईयर 1 का आपको नंबर डालना है यहाँ पे, देन उसको ऐड कर देना है। इसके बाद यहीं पे सेलेक्ट करना ईयर 2 या सेमेस्टर 2 है तो वो, एंड इसे भी ऐड कर देना है। तो सबसे पहले इसको फिल कर लेते हैं। यहाँ पे नंबर्स फिल हो गए, इसी तरह से आप लोग भी अपना फिल कर लीजिएगा। नीचे ITI का आप देखिए ईयर वाइज हमने सेलेक्ट करके डाला है, नंबर आप अपने डालिएगा, ये जस्ट हमने जो है आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए डाले हैं नंबर्स। आपके जो नंबर हों आप कितना पाए हैं कितने में से उसको इस तरह डालिएगा। ईयर वाइज है तो एक या दो रहेगा, या तो एक साल रहेगा या तो 2 साल रहेगा, इस तरह से आप डालिएगा। इसके बाद अगर आपने हायर डिग्री जो है पॉजेस की है तो यस करिएगा, यस कर देंगे तो आपका जो है कैंडिडेचर कैंसिल किया जा सकता है, इसलिए इसको आपको नो ही रखना है, ठीक है, तभी आप अप्रेंटिसशिप कर पाएंगे। एंड इसके बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है।
जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपकी टू इयर्स होनी चाहिए, टू इयर्स हो चुकी है। इसके बाद एक मिस्टेक आप लोग मत करिएगा, ऊपर जो आपको डिटेल देनी है वो ITI की देनी, यहाँ पे आप 10th का मत दीजिएगा आपने, क्योंकि अगर यहाँ पे मिनिमम ये टू इयर्स नहीं आएगा ड्यूरेशन तो आपका ये एप्लीकेशन माना नहीं जाएगा। ठीक है, तो उसको हम चेंज कर देते हैं थोड़ा सा। यहाँ एक्सपीरियंस डिटेल ओपन होगा। एक्सपीरियंस डिटेल में आपको अपना कुछ नहीं फिल करना है, क्योंकि अगर एक्सपीरियंस आपका हो जाता है ज़्यादा तो आप यहाँ पे अप्रेंटिसशिप नहीं कर सकते। एक यहाँ पे अप्रेंटिसशिप आपने पहले से की है कि नहीं, तो इसको आप नो कर दीजिएगा। नो करने के बाद आपको सिंपली फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। वेबसाइट बहुत स्लो है, ये इतना वीडियो बनाने में अप्रॉक्स हमें आधे घंटे से ज़्यादा का टाइम लग चुका है, क्योंकि बार बार पेज जो है वो एक्सपायर हो जाता है, फिर उसे रिफ़्रेश करना होता है एंड उसे हम पॉज कर करके बना रहे हैं। तो आप लोग प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को, जिससे आप लोग के लिए ऐसी हम कंटेंट डेली बेसिस पे ले आते रहते हैं, कहाँ पे अप्रेंटिसशिप आई, कहाँ वैकेंसी आई, कैसे उसका फॉर्म भरना है, उसकी पढ़ाई की वीडियो, सिलेबस का डिटेल, सब कुछ आपको यहाँ पे मिलता रहता है। ये IOCL की वेबसाइट का हमें बिल्कुल समझ नहीं आता कि इन्होंने बनाया आखिर क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, चाहे IOCL के भी नॉन एग्जीक्यूटिव का पोस्ट हो, चाहे ये अप्रेंटिसशिप का पोस्ट हो, फॉर्म भरने में इतनी ज़्यादा परेशानी हो रही, वेबसाइट इतनी ज़्यादा डाउन है कि आप चाहे उसे हाई स्पीड इंटरनेट में कर रहे हो, चाहे जहाँ वेबसाइट के पेज बार बार एक्सपायर होते रहते हैं। तो इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन एंड ऐसी इनकी वेबसाइट काम कर रही है, I don't know, but इनको इस पर ज़रूर ध्यान देना चाहिए। ठीक है, फ़ीस यहाँ पे कुछ नहीं लगेगी, इसलिए इसमें फ़ीस वाले कॉलम में आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपका अगला पेज आ जाएगा सबमिशन का, एंड यहाँ पे आपको ये डिक्लेरेशन जो है इस पर क्लिक करना है। ठीक, सबमिट होने के बाद आप फॉर्म को एडिट नहीं कर सकते। एंड फाइनल यहाँ पे आपको क्या करना है, एक प्रीव्यू ले लेना है जस्ट फॉर्म का। जैसे यहाँ पे आप प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, फॉर्म का एक प्रीव्यू आपके सामने ओपन हो जाएगा। एंड प्रीव्यू से आप जो है अच्छे से मिलान कर लीजिएगा। उसके बाद आप फाइनली क्या करिएगा, यहाँ पे वैलिडेट कर दीजिएगा कि यस हमने उसका मिलान जो है वो कर लिया है। लिटरली IOCL ने इस बार मतलब डिसअपॉइंट किया इसकी वेबसाइट ने हर एक वैकेंसी में। एंड I hope आप लोग भी अगर फॉर्म फिल कर रहे होंगे तो ऐसा ना फेस करें तब तक ये सिचुएशन जो है करेक्ट हो जाए। बट वेबसाइट बहुत ज़्यादा मतलब बेकार चल रही है इस समय पे। फाइनली वैलिडेट वाला पेज ओपन हुआ, एप्लीकेशन वैलिडेटेड सक्सेसफुली यहाँ नीचे लिख के आएगा। एंड इस तरह का ग्रीन कलर का एक जो है ये रहेगा, इसको आपको क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपके पास यहाँ पे आपका एक एप्लीकेशन फॉर्म नंबर ओपन हो जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म का पीडीएफ आपकी जो प्राइमरी मेल आईडी आपने दी थी उस पर सेंड किया जा चुका है। यहाँ पे ऐसा एक मैसेज पॉपअप होगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं पेज जो है यहाँ पे पीडीएफ कॉपी आपका जो है वो कहाँ चली गई, आपके मेल पे चली गई। एंड इसके बाद फिर से यही पोर्टल ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। तो चलिए एक बार मेल चेक कर लेते हैं, मेल पे क्या गया हुआ है। ओके, कुछ इस तरह सा एक मेल आया यहाँ पे, आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका पीडीएफ यहाँ पे भेजा गया। इसमें आपका application number and date of birth से आप लॉगिन कर सकते हैं, ऐसा भी इसमें जो है लिखा गया है। साथ ही साथ यहाँ नीचे आप देख सकते हैं इसका एक आपको पीडीएफ कॉपी यहाँ पे मिल जाएगा। तो उम्मीद करते हैं अब आप लोग भी अपने मोबाइल फ़ोन से अप्लाई कर पाएंगे फॉर्म। वेबसाइट थोड़ी स्लो है, कोशिश करिएगा रात में आप लोग अप्लाई कीजिएगा तो आसानी से चलेगी। एंड अगर वेबसाइट अच्छी चल रही है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, जिससे और भी कैंडिडेट से जान सकें एंड अप्लाई कर सकें। और वीडियो को लाइक प्लीज़ ज़रूर कर दीजिएगा। इस वीडियो को बनाने में अप्रॉक्स भले बारह मिनट तेरह मिनट का वीडियो, इसको बनाने में अप्रॉक्स हमारे पैंतालीस मिनट गए हैं पूरे पूरे। Thank you.